जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार। दोस्तों, अगर आप लोगों के घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके ऊपर बहुत सारी दुख और समस्याओं का पहाड़ टूटता रहता है, मतलब किसी व्यक्ति के पास ना तो नौकरी है ना पैसा है, बीमारी अलग उसको घेर कर रखी हुई है, या कोई ऐसी समस्या किसी भी व्यक्ति के ऊपर है, आपके घर परिवारजनों के अंदर किसी भी व्यक्ति के ऊपर है जिसका कोई समाधान आपको नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों अमावस्या के दिन एक छोटा सा विशेष उपाय करने से आपके घर के जिस भी सदस्य के ऊपर जो भी परेशानी चल रही है वह निश्चित प्रकार से जो है उससे दूर भाग जाएगी, मतलब उसके ऊपर भगवान का आशीर्वाद हो जाएगा और उसके ऊपर से सारी दुख समस्याएं दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों आपको करना क्या है, अमावस्या के दिन आपको प्रातःकाल सुबह सुबह क्या करना है, एक बेल का फल लेना है। मतलब जो बेलपत्री का पेड़ होता है उस बेलपत्री के पेड़ में एक फल लगा हुआ होता है, तो आपको वह फल तोड़कर लाना है। देखिए, आपको परेशानी से छुटकारा चाहिए तो भाई थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो आपको बेलपत्री के पेड़ में से उस बेलपत्री के फल को तोड़कर लेकर आ जाना है, ठीक है। फल को तोड़कर लाने के बाद उस बेलपत्री के फल के अंदर जो उसका गुर्दा होगा वो आपको पूरा बाहर निकाल लेना है, उसका हमें काम नहीं है। सिर्फ बेलपत्री का जो फल का जो ऊपर ऊपर का कवर है उसका हमें काम है, ठीक है। तो बेलपत्री के फल का पूरा अंदर का गुर्दा आप लोग बाहर निकाल लीजिएगा। निकालने के बाद आपको करना क्या है कि आप अपने घर के रसोई घर में जाकर थोड़ा सा कढ़ाई में आटा सेकिए, ठीक है। आटा सेकने के बाद आपको उसी आटे के अंदर शक्कर मिलानी है, ठीक है। आटा और शक्कर को मिलाकर इसे सेक कर आपको जो है इसी आ, मतलब बेलपत्री के जो फल आपने तोड़ा है इसके अंदर डाल देना है। आपने गुर्दा निकाल लिया, अब वो बेल का जो फल है वो खाली हो गया अंदर से, तो अब आपको इस खाली फल के अंदर क्या डालना है, ये जो आपने आटा और शक्कर मिलाकर सेका है ना, इसको आपको इसी फल के अंदर डाल देना है, ठीक है। अब डालने के बाद अमावस्या के दिन जो सुबह के दस बजेंगे, दस बजे से पहले ही आपको इस उपाय को कर लेना है। करना क्या है, आपको सबसे पहले तो इस फल को अपने पूरे घर में घुमाकर आपके घर में जितने सदस्य हैं उन सभी का जो है इसको स्पर्श कराकर सभी का हाथ इसको लगवाकर, ताकि आपके घर के जितने सदस्य हैं जिन उनके ऊपर जो समस्याएं चल रही होंगी वो इसके साथ दूर चली जाएंगी, ठीक है। तो आपको जो है इस फल को अपने सभी घर के सदस्यों को छुआ देना है। इस फल को पूरे घर में घुमाने के बाद अपने घर के सभी सदस्यों को इस फल को छुआने के बाद आपको करना क्या है, किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे जाना है, किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे सुबह के दस बजे से पहले अमावस्या के दिन, ठीक है। पीपल के वृक्ष के नीचे जाने के बाद वहां पर आपको एक छोटा सा गड्ढा खोदना है जितने में ये फल आ जाए, एक गड्ढा खोदना है, उस गड्ढे के अंदर आपको जो है ये फल को दबा देना है और मिट्टी ऊपर से डाल देना है। बस इतना सा यह उपाय है। यह उपाय जो है पितृ दोष के लिए है या कालसर्प दोष के लिए है। जितनी प्रकार की समस्याएं आती हैं ना वो इन्हीं दोषों की वजह से आती हैं। तो आप इस उपाय को करके देखिए, आपके जीवन से सारी दुख समस्याएं दूर हो जाएंगी और ज़रूर आप लोगों का भला हो जाएगा। भगवान शिव का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। ज़रूर करके देखिए, सिर्फ अमावस्या के दिन का यह उपाय है और सुबह के दस बजे से पहले आपको इस उपाय को कर लेना है तो भी ये उपाय काम करेगा। इस उपाय करने में आपको कोई भी समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय Bageshwar Dham Sarkar, जय बालाजी सरकार, जय bageshwar महादेव।